गुर्ण मॉर्निंग स्टुडेंट्स आइम केशव त्रिवेदी आइम फिसिक्स फैकल्टी अट विद्याव इंस्टिट्यू तोड़े आइम गोईंग तो टीच यू वेरी इंपोर्टेंट टॉपिक इन न्यूटन्स लॉज अफ मोशन इस स्यूडो फोर्स एक बहुत ही इ की जरूरत पर सकती थी वह सारे क्वेशन आल्मोस्ट ओरली हमसे सॉल्व हो जाएंगी स्यूडो फोर्स के मदद से इसलिए इसको वन आप दो मोस्ट इंपोर्टन कॉंसेट इन यूटन्स लॉज अफ मोशन कंसीडर किया जाता है सबसे पहले तो हम समझते स्यूडो फोर्स होता क्या है ठीक है तो बेटा आपने जूनियर क्लासेस की बाइलोजी में भी पढ़ा होगा ठीक है और आप बाद में भी पढ़ते हो कि स्यूडो वर्ड का जेनरल मीनिंग क्या होता है ठीक है तो स्यूडो वर्ड का मतलब होता है पॉल्स है ना पॉल्स मतलब जो दिखे सभी सभी sensors क्या होता है पिटा उड़ोफोर्स कोई बहुत भारी भर कम नहीं इयुक बहुत ही इजी इस करी करें तो कि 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 ये पहले हम लोग अभी तक किम फोल करते आ रहे थे进ील ल्ग बॉडिस पर हम fbd बना से जितने भी questions को हम solve कर रहे थे उसमें अक्सर हम जमीन पर खरे होके चीज़ों को observe करते थे उन पर net force की equation लिखते थे और उसके बाद analyze करके उसको solve करते थे कुछ ना बोला जाए तो common sense की बात है कि मैं जमीन पर ही खरे होके हर चीज को observe कर रहा हूं उसके accordingly मैं net force की equation लिख रहा हूं और उसके हिसाब से acceleration tension या जो कुछ भी नॉर्मल जो भी force हमें निकालने के लिए कहा गया है वह FBD के मदद से हम solve कर रहे हैं उसके हमने trick भी देखी थी तो वह trick भी अपन जमीन पर खड़े होके लगा रहे हैं जो कुछ भी observe कर रहे हैं वह जमीन पर खड़े होके जैसे observe करते तो क्या results मिलती उसी तरह की results यहां भी मिल रही है ठीक है pseudo force एक नया concept समझेगा pseudo force आता का है सबसे पहले pseudo force समझने के लिए हमें एक चीज को समझना बहुत important है जिसे कहते है फ्रेम ओफ रिफरेंस ठीक है फ्रेम ओफ रिफरेंस क्या होता है एक सिंपल भाषा में अगर मैं बोलू बिलकुस सिंपल भाषा में तो जहां पे बैठके बैठके या खरे होके जहां से भी मैं किसी motion को observe करता हूं एनलाइस करता हूं उस place को उस ज जहां से भी बैठके हम motion को observe करें बैठके मतला बैठके नहीं खरे होके भी कहने का मतलब है जहां से भी हम motion को observe करें उसे frame of reference कहते हैं वो place जहां से हम motion को observe करें उसे frame of reference कहते है ठीक है बेटा frame of reference बेटा दो तरीके की होती है अभी हम आएंगे pseudo force पे भी pseudo force को pseudo कहते क्यों है इस पे भी आएंगे लेकिन फिलहाल सबसे पहले हम इसका जन्म कहां से हुआ पहले इसे समझते हैं ठीक है फिर बाद में इसकी characteristic देखेंगे कि pseudo force को pseudo कहते क्यों है क्या काम होता है क्यों आया नहीं आता तो क्या होता ठीक है यह सारी चीज़े हम देखेंगे लेकिन सबसे पहले इसका जन्म कैसे हुआ यह समझेगा ठीक है तो frame of reference अभी मैंने define किया कि वह जगा जहां से खरे होके हम motion को observe करते हैं उसे frame of reference कहते है ठीक है यह frame of reference Ray Maaf reference basically दो तरीके कि होती है frame of reference जो है आपके दो तरीके कि होती है एक कोती है inertial frame of reference और एक को डिये नोन inertial frame of reference अब यह क्या बला है बहुत असान है बहुत असाने सिर्फ भारी-भरकम नाम नाम देखके ना डरें थे कि इनर्शियल फ्रेमों का मतलब होता है बेटा कि जहां जिस जगह भी आप मोशन को अबजर्ब कर रहे हो जहां से भी बैठके आप मोशन को अबजर्ब कर रहे हो वह जगह कहीं तो होगी अगर उस जगह की एक्सेलरेशन जीरो है अगर उस जगह की एक्सेलरेशन जीरो है अगर एक्सेलरेशन जीरो होगी तो विलॉसिटी या होगी कॉंस्टें एक्सेलरेशन का मतलब मैंने पहली बता है कि एक सेकेंड में मेरी विलॉसिटी कितने से चेंज होती है इसी को तो एक्सेलरेशन कहते है या पर यूनिट टाइप या एक्सरम सेकेंड लेते हैं तो सिंपल कर लेते हैं कि चेंज इन वेलोसिटी पर सेकंड इसकुल एक्सलरेशन जीरो है इसका मतलब चेंज इन वेलोसिटी क्या रही होगी जीरो अगर मैं बोलू कि एक सेकंड में आपकी वेलोसिटी जितने से चेंज होती है उसी को एक्सलरेशन कहते हैं और अगर मैं दुवारा बोलू फिर दूसरा लाइन में ये बोलू कि एक्सलरेशन जीरो है मतलब एक सेकंड में कोई चेंज इन वेलोसिटी नहीं है यानि बोल रहा हूं हमेशा द्याम दिमाग में रखके चलिएगा टि लस इक विक्टर कुंटिटि ये उसमें magnitude भी है और direction भी है तो once I say कि velocity Constant है ul 가는 tuya ओध यंगी इयोग अगर constant है इसका मतलब न वेलोसिटी का magnitude बदला न डायरेक्शन बदला है दोनों ही चीज़े fixed है ठीक है वो तो मुझे एक लाइन में क्या बोलना हो एक लाइन मुझे क्या बोलना एक्सेलेशन जीरो है तो वेलोसिटी या फिर वेलोसिटी अगर 0 होगा तो 0 ही maintained रहेगा यह अलग से मैं लिखवा देता हूं बट एक सिंपल सी बात है इसको अलग से पढ़ने की जरूरत भी नहीं थी जीरो भी तो एक constant वेलोसिटी है जीरो भी तो एक constant ही ना एक नमबर ही ना है तो सिंपल सी बात है आप फेयर एनफ कि आप सिर्फ इतना याद तो यह सारी चीज़े यह पूरी समझ में आगे लेकिन यह किसकी प्रोपर्टी यह किसके गुना है इनर्शियल फ्रेम आफ रिफरेंस की यानि जिस जगह पे बैट के मैं आद मोशन को अब्जर्व करता हूं उसे फ्रेम ऊफ रिफरेंस कहते हैं और अगर वह जगह का acceleration जीरो है कप-कप पॉसिबले जीरो या तो वह रुका रहे रुका था रुका है रुका ही रहे तो वलॉसीटी जीरो और अगर वह फ्रेम ओफ की बिलॉष सिती जिरो है द्यातर रिलवाजरी नहीं चली रही लाँ ना तो जीरील्ले चाइए जीरो मैं आजड़ी निवह व्रेम ऌफ चैना फॉस जगह को आप क्या कहीं ले इन इर्षिल और या फिर वह एक constant velocity से चल रही हो जैसे मैं कार में बैठा वाओं तो मैं कोई भी motion अगर कार में बैठके देख रहा हूं तो मेरा कार ही तो मेरा frame of reference है जहां पर बैठके motion को अबसर्ब करें उसे frame of reference कहते हैं तो मेरा कार ही मेरा frame of reference है और माल लिजे कि कुछ इस तरीके की सीधी रोड है जिसमें मैं एक fix speed से चल रहा हूं और मेरा speed भी constant fix है और मेरा direction भी fix है एकदम सीधा road है और उस पर मैं fix speed से चल रहा हूं तो मैं कह सकता हूं कि मेरे कार की velocity constant है अगर कार की velocity constant है यानि acceleration 0 है या तो मैं कार रोख के Road पे खरआ ओ जाओ तो रुकी वी कार भी acceleration 0 दिखा रही है और अगर कर चल रही है कि पेक्स पीड से fix direction में तो भी acceleration 0 क्योंकि velocity constant दोनों ही सूरत में acceleration 0 है इसलिए दोनों ही सूरत में जहां पर मैं बैट के motion को observe कर रहा हूं यानि मेरी कार वो मेरा frame of reference है और चुकि इस frame of reference का acceleration 0 है दोनों ही सूरत में इस फ्रेम of reference को inertial frame of reference कहेंगे आई होप कि आपको बात समझ में जहां से बैट के motion को observe कर तो से frame of reference कहते हैं अगर उसका कुछ acceleration है तो इनर्श नॉन इनर्शल हो जाएगा और अगर उसका acceleration कुछ भी नहीं है यानि वह रेश्ट पर है या फिर constant velocity से मूव कर रहा है उन दोनों ही सूरत में acceleration अगर 0 है तो मेरा frame of reference inertial frame of reference बन जाएगा ठीक है अब थोड़ा नॉन इनर्शल पर discussion करते हैं अभी बताई दिया मैंने कि अगर एक्सलेशन 0 है तब तो इनर्शल है तो नॉन इनर्शल क्या होगा common sense अगर acceleration 0 होने होने पर इनर्शल बन जाता है तो नौन जिरो ने मेरी नज़ेशन बन जाता होगा common sense की बात यह तो हना रहा है इसका मतलब एक बात तो वेलसीटी में कुछ ना कुछ चेंज आ रही होगे बीना वेलसीटी में चेंज आया एकसलरेशन आही नहीं सकता है ठीक है फेलसीटे अगर ऐसलेरेशन हमेशा 0 होगी और अगर बेलासीटीडी वेर्य endeavors है तो कुछ ना कुछ acceleration होगी और इस तरह के फ्रेम आफ रिफ्रेंस को कहते हैं नॉन इनर्शियल फ्रेम आफ रिफ्रेंस ऐसा अब्जर्व किया गया बेटा कि कि इनर्शियल फ्रेम आफ रिफ्रेंस में न्यूटन के तीनों लॉव बहुत प्रॉपरली वैलिड है है लेकिन जैसे ही हम नॉन इनर्शियल फ्रेम आफ रिफ्रेंस में जाके अनलिस करते हैं तो न्यूटन लाउ में थोरी बहुत एरर आने लग दे अने लग देती जो मैं देख रहा था जो मैं देख पा रहा था न Thompson ाब्जर्वेशन के हिसाब से जब मैं equation लिखता था तो मेरा equation Newton's law को satisfy नहीं कर रहा था यह काम inertial frame of reference में नहीं है तुम्हारे दिमाग में भी एक डाउट आ गया होगा कि सर आपने पूरा topic पढ़ा दिया अपने tension normal acceleration सबनीकानला सिखा दिया आपने तो कहीं नहीं बोला कि Newton's law कहीं invalid Newton law मान की तो हम सारी बातों को लिख रहे थे सारी questions लिख रहे थे तो ही तो आंसर आ रहा था मैंने आपको class की शुरुआत में ही बोला कि अभी तक हमने जितनी analysis की है सब जमीन पर खड़े हो के की है मतलब ऐसे हम सोच रहते चीजों को जैसे हम जमीन पर खड़े और जमीन क्या है जमीन चल रहा है क्या रुकावा है दो मिनट पहले भी रुकावा था अभी भी रुकावा था पाच मिन बाद भी रुका रहेगा यानि उसकी velocity जीरो जो है वह फिक्स है और अगर वह रेस्ट पर है तो उसकी acceleration क्या होगी जीरो क्योंकि दो मिनेट पहले भी नहीं चला था अभी भी नहीं चला तो चेंज इन वेला से ती तो आ नहीं रहा है पहले भी जीरो था बाद में भी जीरो रहेगा acceleration जब जब acceleration जीरो है तो वह किसमें लाई करता है बेटा जब आप जमीन पर खर हो तो आपका फ्रेम ऑफ रिफरेंस ग्राउंड हुआ और वह ग्राउंड किस टाइप का फ्रेम ऑफ रिफरेंस है इनर्शियल या नॉन इनर्शियल जीरो है इसका मतलब यह इनर्शिल फ्रे प्यार से वैलिड कहीं किसी तरह का कोई इश्यू है इंप बहुत आराम से वैलीड और बहुत प्यार से वैलिड विल्कुल एक पर्सेंट दिमाग नहीं लगाना एक परसेंट भी नहीं क्यों क्यों कि इनर्शियल फ्रेम ऑफ रिफरेंस में बैठके हम पहले ही कर चुके औ इसstystyaldo फोर्स का जो अकॉंसेट है यह कहां आता है यह दर नॉन इनर्सील फ्रेम सुम्हार्ट में इनर्शन में तो स्यूडू-फोर्स का नाम लेना भी पाता है नौन इनर्शल फ्रेम ओफ रेफरेंस में ऐसा क्या हुआ नौन इनर्शल फ्रेम ओफ रेफरेंस में नूटन्स की लॉओ इन्वैलिड होने लगी थी सैटिस्फाई नहीं हो पा रही थी वो मैं अभी करके दिखाऊंगा आगे जब मैं कोश्चन्स लूँगा तो उसमें आपको करके दिखाऊंगा ठीक है कि कैसे इन्वैलिड हो रही थी उस बात की फील मैं दिला दूँगा आपको ठीक है लेकिन अ आगति नहीं है एक क्यों में नहीं है हमें एक फूर्स इमैजिन करना पड़ आ ताकि Newton की लोग वाजिट रहें नॉन इनर्शिल फ्रेम में बैसी कली जो हम अब्जर्व कर पा रहें ना non inertial frame में बैठ कर रहे हैं उसको Newton's law के तरीके से सैटिस्फाई करने के लिए उस force को माने जाना पड़ा अगर उस force पॉर्म में जो एक्वेशन से लिखते आ रहे हैं वो हम नहीं कर पाते हैं और इसलिए हमने क्या माना स्यूडो फोर्स का कॉंसेट माना ठीक है एक बात और मैं बोलूगा ऑब्जेक्ट नॉन इनर्शिल फ्रेम में है या नहीं है इससे रत्ती भर फरक नहीं पड़ता अब ज इव मैं जहां से बैठाके शली को उब्जर्व करूं उसा प्रणिए अगर उसकी एक्स लिरेशन जीरो है तो इनर्शिल फ्रेम आफ पर नइनर्शिल फ्रेम उप प incumbent Witness है ये तो आप बिल्कुल नहीं एक परसंट भी नहीं ऐसा कोई जरूरी नहीं अब जैक्ट नॉन इनर्शिल फ्रेम आप्र Quickori में रह भी सकता है नहीं भी रह सकता है इससे कोई फर्क नहीं परेगा लेकिन और अब्जर्वर शहां से किकि और मोशन को अबसर्व कर रहा है वह जो प्लेस है उसकी कुछ नगुछ एक्सलरेशन होनी चाहिए एक्सलरेशनि जीरो नहीं पर प्लेसी चैर जीटी कॉंस्टेंट नहीं तो मुझे भिश्यक दिख जाया और observer को दिखेगा जो non inertial frame of reference में बैठके चीजों को observe कर रहा है क्यों कर रहा है क्यों स्यूदोफोस मानी क्यों रहा है नहीं मानता ना तो mathematically जो equation में Newton's law लगा लगा कि आप solve कर रहो वह आप लगा नहीं पाऊगे अब कुछ examples देखेंगे सबसे पहले एक जोटा सा example यहां देखें ज्यां से दिखेगा अगर माली जी एक प्लैंक है गारी यह जो मर्जी आप मान सकते हैं मैं यहां पे प्लैंक माले तो मालो एक प्लैंक है उस प्लैंक का कुछ न कुछ इधर की तरह एक्सलेशन मालो यहां पर 2 कि दूपर जो औजरवर है वह लेफ्ट डायरेक्शन में एक वोस देखेगा जिसको Pseudo Force कहते ठीक है यहां पर Confuse मत होईगा Object यहां पर भी हो सकता था Object कहीं बाहर भी हो सकता था उससे कोई फरक नहीं है लेकिन Observer को Non Inertial Frame of Reference में होना चाहिए Non Inertial Frame of Reference का मतलब क्या होता है Frame of Reference का मतलब क्या होता है जहां से बैठ की motion का Observe करें यह बंदा कहां बैठा हुआ है जमीन पे है क्या नहीं प्लैंक पर यह जहाँ बैठा हुआ है क्या उस चीज सी कोई acceleration है या नहीं है हां सर है प्लैंक की acceleration यह यह याانि Pseudo видите Luxon जहां बैठा हुआ है उसकी acceleration है कुछ यानि Observer एक accelerated frame में है यानि quotes आप जार्वर नॉन इनर्श्यल frame of reference में और अगर non inertial frame में observer तो उसे एक pseudo force दिखेगी ही दिखेगी अब force है तो दो चीज़ होनी तो लाजमी है एक magnitude एक direction तो आपके दिमाग में बाहर होगा किसा pseudo force दिख जाती है यह तो मैं मान गया लेकिन किस direction में दिखती और कितनी दिखती है ठीक है धियान से समझिएगा जो observer है वो non inertial frame of reference में है इसलिए उसे object पे pseudo force दिखेगा और pseudo force हमेशा frame of reference का जो acceleration है उसके opposite direction में दिखती है मतलब एक बात तो तो होता है कि अगर तुम pseudo force observe कर रहे हो मतलब तुम जहां से बैठ के observe कर रहे होगे वह एक accelerated frame होगा वह एक non inertial frame होगा उसकी कुछ न कुछ acceleration होगी तभी तो non inertial कह रहे हैं तभी तो pseudo force observe करें बना नहीं करते हैं अब जो भी उसकी acceleration होगी वह acceleration की ठीक उल्टी दिशा में pseudo force लगा देना किसी भी object पे जिस object पे तुम देखना चाहा रहे हो ठीक है जिस object पे एनलिसिस कर रहे हो उस object पे जिधर frame का acceleration है उसकी उल्टी दिशा में pseudo force लगती है और कितनी लगती है जो frame का acceleration acceleration का magnitude ले लेना और इसके mass से जिस object पे pseudo force देख रहे हो उसके mass से multiply कर देना f equal to ma force कोई भी हो mass into acceleration होता है अगर mass variable नहीं है तो force कोई भी हो mass into acceleration होता है ठीक है तो देखो न यह acceleration जो कौन सा acceleration है जो frame का acceleration था और mass किसका है जिस body पे तुम्हें pseudo force देखना उसका mass है तो force क्या हो गया pseudo force ma यानि mass of the body on which you are trying to observe pseudo force and a is the acceleration of frame of reference and when you multiply become f equal to ma that is your pseudo force ठीक है और यह frame of reference के हमेशा उल्टे दिशा में दिखती है और उसका magnitude ma होता है m is the mass of the body on which you are observing pseudo force and a is the acceleration of frame in which from where you are observing the motion ठीक है अब कुछ और questions करते हैं ठीक है इसमें मैं आपको सबसे पहले ग्राउंड के frame of reference दिखाऊंगे ग्राउंड वाले को क्या दिखता माली जी कि मैं जमीन पर घड़ाओं ठीक है यह ग्राउंड पर ग्राउंड को ऐसा frame of reference बार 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 तो बतानी की ज़रूरत है नहीं कॉमन सेंस की बात है ग्राउंड रुकावा है विलोसिटी जीरो है पिक्स है यानि एक इनर्शियल फ्रेम ओफ रिफ्रेंस है एक्सलेशन जीरो है ठीक है ठीक है ठीक है अगर मैं जमीन पर खराऊं और यह इलेवेटर ऊपर एक के एक्सलेशन से जा रही है तो जो एलेवेटर का एक्सलेशन होगा वही इस मास का एक्सलेशन होगा यह जो बॉब लटका वैठ्रेड से इस बॉब का भी एक्सलेशन वही होगा जो एलेवेटर का है क्यूं क्यूंकि ऐसा तो है नहीं कि बॉब अलग है और एलेवेटर अलग है बॉब एलेवेटर के प्रेंदर ना जिस एक्सेलेशन से बाव भी जाता दिखेगा मालों शीशे का एलिवेटर दिखेगा बाहर से चलो उपर की तरफ और धागा तो टेंशन तो हो गई सही ना नीचे की तरफ कौन सी पोर्स है जो हमेशा लगेगी ग्राइविटी तो वेट अफ दफ बॉड़ी एलेवेटर की ए ग्राउंड के लिए मैं लिख रहा हूं सब कुछ अगर इलेवेटर की ए जिस बॉड़ी की भी ए दिख रही होगी ग्राउंड से तो आना क्योंकि एलेवेटर के साथ-साथ जा रहा है कोई अलग थो रही है चलो इस पर नेट फोस लिखते हैं बॉड़ी एक्वल टू एमजी प्लस में अगर मैं यहां से एम कॉमन लेलू यह बन गया जी प्लस ए ठीक है ध्यान से दिखेगा यह एक तरीका बढ़िया तरीका यह ग्राउंड ऑब्जर्वर के लिए अगर जमीन पर खड़ाओ के मैं देखूंगा तो मुझे ऐसे लिखना पड़े यह हम पहले भी कर चुके हैं ठीक है इसमें कोई नई बात नहीं है जमीन पर खड़ें इनर्शल फ्रेम ओफ रेफ्रेंस में खड़ें डायरेक्ट न्यूटन लॉटन लॉट है इसमें कोई मुझे स्यूडो फोर्स की सोचने की ज़रूरत नहीं है मैंने पहले बोला अगर इस बंदे के लिए इक्वेशन लिखूं तो सबसे पहले यह अब्जरवर इनर्शल फ्रेम ओफ रेफरेंस में है यह यह डिसाइड कर यह अब्जरवर जहां बैट के मोशन को अब्जर्व कर रहा है यानि इलेवेटर क्या उसका कुछ एक्सलरेशन है हाँ बिल्कू फ्रेम का अब्जर्वर के लिए नीचे की तरफ स्यूडो फोर्स दिखेगी और कितनी दिखती है जिस बॉड़ी पर स्यूडो फोर्स अब्जर्व कर रहे है उसका मास इन्टू फ्रेम का एक्सलरेशन यानि एम मेर चीक है अच्छा आप मुझे एक बात सोच के बताईएगा कि इस अब्जर्वर के लिए इस मास का एक्सलरेशन कितना है जो एलेवेटर के अंदर बैठा ह है अगर आप लोग में से कोई भी यह सोच रहा है कि इसके एक्सलरेशन इस अब्जर्वर के लिए ए तो वह बिल्कुल गलत है क्यों क्योंकि यह उब्जर्वर इलेवेटर में बैठा हुआ है उसके लिए मास रुका है उसके लिए कोई एक्सलरेशन निया इस तो दिखती लेकिन यह तो रुखाव है इलेवेटर में बैठे ऑब्जरवर के लिए तो यह रुखाव है ना जैसे एक माल लीजिए आप बस के बाहर घरे हो बस के अंदर कोई पैसेंजर बस धीरे-धीरे यह लेकिन उसके फेलों पैसेंजर सके बगल में बैठे मैं उनके लिए थोड़ी कोई एक्सेलेशन उनके लिए तो कल भी बैठा वाथा अभी भी बैठा वाए तो दिर बाद भी बैठा रहेगा और जीरो यह यह यानि इस बंदे के लिए जो नॉन-इनेर्शन फ्रेम आफ अच्छा एक बात बताईए अगर किसी चीज की एकसेलेशन जीरो है तो इस पर नेट फोस जीरो होना चाहिए नीचे के डायरिक्षन में में और एमजी है और उपर के डायरिक्षन में टी है साफ सीधी बात है टी जो है में प्लस एमजी को बैलेंस कर रहा होगा नहीं तो इसका एकसेलेशन जीरो होई नहीं पाता तो यह आ गया मुझे ठीक है यह न्यूटन लोगा है मैंने सिंप्ली कि अगर किसी चीज के एकसेलेशन जीरो है तो नेट फोस जीरो होगा यानि उपर मेरा सेम आया बस फरक इतना है कि ग्राउंड वाले अब्जरवर में जब मैं एक्वेशन लिख रहा था तो मुझे कोई फोर्स इमेजीन नहीं करना पड़ा न्यूटन लोग अपने आप इन्हेरेंटली वैलिड कोई दिमाग लगाने की जुरूत नहीं लेकिन जैसे ही मैं इलेवेटर के अंदर चला गया नौन इनेर्शल फ्रेम और प्रेफरेंस में चला गया मुझे एक फोर्स इमेजीन करना पर गया और अगर मैं यह फोर्स इमेजीन नहीं करता तो मैं न्यूटन लोग को वैलिडेट नहीं कर पाता क्योंकि फिर टी इक्वल टू एमजी आता में और उसी के बाद मेरा न्यूटन लोग वैलिड हो पाया और इसी फोर्स को इस मानेवे फोर्स को स्यूडो फोर्स कहते हैं बस यही कॉंसेट था बहुत असानी से आपको यह चीज़ पील आ गई होगी कि स्यूडो फोर्स क्यों इमेजिन करते हैं अब हम क्या करेंगे अ तो बहुत शॉट में बन जाता है इसमें मुझे इतना सोचना पड़ा एक्वेशन लिखना पड़ा इतना दिमाग लगानी की कोई दूरत नहीं पड़ेगी मैं एक्वेशन को बहुत शॉट में निप्टा सकता हूं ठीक है तो अब मैं हर काम नॉन इनर्शियल फ्रेम से कर इक एक एक्सलारेटीड फ्रेम में हूं मतलब जहां से बैठके मोशन को अबजर्व कर रहां उसका कुछ ना कुछ एक्सलारेशन तो एक बात पक्का है मुझे स्यूडो फॉस अब्जर्व होगा स्यूडो फोस कि देखेगा जिदर एक्सलारेशन फ्रेम का उसके ओपोजि रही है ठीक है अच्छा इस ऑब्जर्वर के लिए यह जो पिंडूलम है या जो बॉब है सौरी यह जो बॉब है या यह जो पत्थर जो भी कहलो यह रेस्ट पे है अगर रेस्ट पे हैं यानि उपर वाले और नीचे वाले फोर्स सारे बैलेंस हो रहे होंगे यहाप एक ट मैं यहाँ पर हूँगा यहाँ पर देखेगा वेंग मशीन वेंग मशीन क्या मेजर करता है सबसे पहले तो यह समझ यह कुछ लोगों को लगता है कि वेंग मशीन हमारा मास मेजर करता वह तो बिल्कुली गलत है नामी यह वेंग मशीन जो वेट मेजर कर और वेट क्या है वेट वह फोर्स है जिससे अर्थ तुम्हें आट्राक्ट करता है यानि mg आलो एम तुम्हारा मास है तो mg is the force by which earth is attracting you towards itself and that is your weight okay it's a type of force weight is a force ठीक है तो वेइंग मशीन मेजर्स वेट कुछ लोगों को यह लगता है ना मशीन मास तो मेजर करना बिल्कुल सोच नहीं गलत है वेट भी मेजर नहीं करता है वेइंग मक्षीन एक्चुली जो चीज मेजर करती है वह तुम्हारा नॉर्मल रियक्शन नॉर्मल रियक्शन क्या होता है मैंने पहल नहीं पढ़ा रखा है कि अगर हम किसी सर्फेस पे खड़े हैं या कोई भी दो सर्फेस कॉन्टैक्ट में तो इन दोनों सर्फेस का जो कॉमन सर्फेस है उस कॉमन सर्फेस के 90 डिग्री पे पर्पेंडिकुलर्ली जो फोर्स स्गरों ऑल मचीन तो मैं अगर यहां आग गरकर खड़े महीं जाएं नीचे की तरह आप आपि वाइंघ मशीन मेरे उपर कुछ लागा रहोगा थिख तो कि आपनी तो वह सो फुर्स मुझभी मशीन मुझल लागा रहा है या मैं में में यहीप लगा रहा हूं तर 메이크업 वेसे इन कॉन्टेक्ट होने के वज़े से उस फोर्स को नॉर्मल फोर्स करते हैं अब ध्यान से समझेगा ठीक है क्योंकि सिंपल सी बात है वेंग मशीन को लिविंग तीन तो है नहीं कि वह तुमको देखे यह सोचेगा यह मोटा है तो इसका वेट ज्यादा बताऊं और यह बैट तो वह फोर्स है जिससे अर्थ एट्रेक्ट कर रही है तुमें उसे वेंग मशीन से कोही मतलब भी नहीं है वेंग मशीन से क्या फोर्स लगा रहे हो वह डिपेंड करता है नॉर्मल पे जो फोर्स तुम वेंग मशीन पे लगा तो वो फोर्स नॉर्मल फोर्स होता है और जो वेंग मशीन तुम पे लगा रही है वो भी नॉर्मल फोर्स होता है और वेट जो है वो तो अर्थ तुम पे लगा रही है उसमें वेंग मशीन कहा से आ गया समझे तो तुम तुम्हारे पैर का सर्फेस के बीच में जो लगने वाला फोर्स जितना ज्यादा होगा उसे थोड़ी पता है कि हाथ खड़ा है या एक बच्चा खड़ा है उसे तो जितना फोर्स लगाओगे उतना वह वेट बता देगा उसी साब से तुम तो खड़े भी नहीं हो तुम मतलब नहीं है तुम उसंपे क्या फोर्स लगा रहे हो उसे उससे मतलब है और उसे जाप से वह वेट बता देता है अब होता क्या हैं जैनरली कि मालो तुम जमीन पर रखे वे वेएव वह को बालो यहेंग मशीन घ्राउंड फेन जमीन पर तुम जब जमीन थेखर है लेकि चुकिन न तुम उपड़ की तरफ जा रहो ने नीचे की तरफ जा रहो मतलब नेट फोर्स जीरो है तो नॉर्मल जो है एमजी के बढ़ाबर है इसलिए अब यह जो मिजर करेगा वह करता नॉर्मल ही है वह फोर्स जो इसके सर्फिस पर लगड़ा है लेकिन वह इस बार समेशा being के बराबर होगा इस चक्कर में वेंग मशीन पर उतना ही फोर्स लग जब सर न उतना नहीं होता है उस चक कर बार जरूरcoin नहीं है इस केस में क्या होगा ढहान से देखिया आपको खुत-बखुध समझ में आजइए चीजमें तियां तेगゃ यहां पर हम देखेंगे यह बंदा इसके उपर नीचे की डिशा में एम जी लग रही होगी तो लगेगी लगे धती माता तो लगाएगी फोर्स वेंग मशीन और इसके सर्फिस में कॉंटेक्ट के वज़से इसके उपर एक नॉर्मल फोर्स लग रहा होगा उपर की दिशा मे इसके नॉर्मल फोर्स कर ओँगा यही नॉर्मल फोर्स वेंग मशीन भी फील कर रहे होगी और यही इसका रेडिंग होगा तो अगर मैं यहां पे जाके बैटके देखू तो मेरे लिए तो यह बंदा रुखाव है बट मैं जहां से बैटके देख रहा हूं वह एक accelerated frame of reference है passed है क्योंकि मैरे लिए तो सामने ख़़ा है हँ pense कि मेरे लिए-ग Sima तो शैनि नीचे वाले निवाले तो और ये आफ Woah वांगे तो सब्सक्राण से देखिए क्या क्या आप तो आपको को एक चीज समझ में आएगा यहां पर टेंशन था यहां नॉर्मल बस इससे जादा अंतर कुछ भी नहीं है बस नाम बदल लिया को उसका है ना तो जो नॉर्मल फोसे में प्लस एमजी आपको साफ साफ दिख रहा होगा कि इस केस में नॉर्मल मजी को प्लस में वेट बंदे का आएगा वेंघ मशीन के पर जादा नॉर्मल था यहां बास यहां बारी कैसे हूग गया यह लिवेटर के वज़े से तो इतना दिमाग living thing तो है नीना बिटा वो तो वही रीड करता है जो उस पर फोर्स लगता तो इस केस में उस पर फोर्स जाधा लग रहा है इसलिए उसका जो वेट होगा वह भी जाधा होगा ठीक है इस केस में आप देखें तो इस केस में बहुत असान नीचे की तरफ क्या लग रहा है नीचे की तरफ लग रहा है इसके लिए तो रुकावा है अब ग्राउंड फ्रेम से भी जाके लिख सकते हैं अब घर पर जाके ट्राइब करिएगा आंसर सेम आएगा ठीक है लेकिन बेवज़ा लंबा होता आप चुकि यह रुकावा है तो एन प्लस में जो होगा उपड़ वाला फोस इस इकवाल नीचे वाला फोस तो एन की वैली हो जाएगी एम जी माइनस में तो एम अगर कॉमन ले लोगे यह हो जाएगा जी माइनस से सिंपल जिसको मैं एक और तरीके से बताऊंगा जिसको जी एफेक्टिव कहते हैं लेकिन फिलहाल के लिए यह काफी है टीक है अब यहां आ जाते हैं इस केस में इस केस में भी कुछ बात ऐसी ह सिंपल बात है आपने यह चीज कॉमनली एक्सपिरियंस भी क्या होगा कि मालो आप बाइक पर बैठे हुए और बाइक एकसलरेट कर रहे हो तो आपको लगता है जैसे आप पीछे की तरफ जा रहा है तो उससे आपका पीछे जाना वह कैसे जस्टिफाई करेगा कि क्यों प अगर आप बाइक की डारिक्स्ट्न में एकसलरेट हो रही है तो अबजेक्ट पीछे की तरफ सिुड़ो फोर्स आपजर्ब करेगा वह जो आपके पीछे बैठावा है तो आपके ऊपर पीछे की डारिक्ट्स लगरी है और इस बाइक गुए अगर नहीं पढ़ा लिखा त लग रहा हाला कि जनरल लाइफ में हम इतना एक्सपीरियंस कर ले इन चीजों को इस तरह से अनलिटीकली सोचते नहीं यह सारी चीज़े हमारे कॉमन सेंस और रिफलेक्स का एक पार्ट बन जाती है तो वही चीज यहां भी हो रहा है कि पेंडूलम पहले नीचे ऐसे लड़क detective cream जैसे यह कार आगे से एक्स peas औरे न होनने लग गया आगे के तरफ एक्सेलरेेट ओने लग गया यह अपने आप पीछे चला जाएंगा common experience है अगर आप सोच के देखो जैसे अगर आप मालो इक दो तो आप पीछे की तरफ जाते हो ना वैसे यह भी पेंडूलम पीछे की तरफ ऐसे मूर जाए कुछ नगुछ थीटा एंगल मूर जाएगा ठीक है अब ए सबसे पहले इस पोजिशन पर सबसे पहले मैं यहां आ जाता हूं इन नॉन इनर्षाल फ्रेम आफ रेफ्रेंस में है इसलिए जो भी एक्सलरे पोड़ी ओन वीच ही इस फोस इन्ट एक्सलेशन ऑफ फ्रेम यह पीछे की दिशा में एक स्यूड़ो फोस इसको दिखेगा ठीक है अच्छा इस टेंशन यह जो टेंशन है यह चुकि एंगल थीटा है तो ऑवियस ही बात है अल्टरनीट इंटीरियर एंगल से यह भी थीटा होगा यह पैलेल ना डोनों कैसे जारे रढ़ीडी जारे है एवाला कॉंपोनेंट कितना होजाएं अगर यह टेंशन है यह वाला कॉंपोनेंट हो जाएगा रटिख 5000 कोंपोनेंट ने स het और नीचे कौन लगती है धर्ती माता तो हमेशा होती है एंप जी ठीक है अच्छा इस अब्जरवर के लिए यह बॉल रुखी विए अगर बाहर के लिए धर्ती माता पे जो खड़ा जो ग्राउंड पे घरा उसके लिए तो पूरा कार चलना तो बॉल भी चलना लेकिन जो अ में भी और वाई में भी क्योंकि अगर एक्स या वाई दोनों में से किसी एक डायरेक्शन में भी एकड़्स कुछ न गुशनों-जेरो होता पता है बाड़ी उसी तासलरेट कर जाते जिदानएंस वादर ही तो percent of the solution ते नहीं दूरहाया इसका मतब मतबारे मिलके एक दूसरे को कैंसिल कर चुके हैं चलो तो अब एक सेक्सिस में सबसे पहले कैंसिल करते हैं तो अगर मैं इसको रप कर दो तो अब इसके लिए लिखते हैं फोर एक सेक्सिस एक सेक्सिस में पहले एक्विलिब्रीम करते हैं तो टी साइन थीटा इस एक्वल टू एक्वल टू एक्वेशन नमबर टू तो मैं क्या करूंगा कुछ नहीं बहुत असान है अगर मैं एक्वेशन वन बायक्वेशन टू करदों डिवाइड़एड रख़िशन टू कंक्लूजन क्या आएगा ट से ट कैंसिल हो जाएगा साइन बाई कॉस्ट तैन थीटा लच अ कर रहा हूं है और M M कट जाएगा तो A by G हो जाएगा ठीक है यहां से आएगा A is equal to G tan theta ठीक है यह कुछ स्यूडो फोस के basic basic problems थे I hope कि आपको स्यूडो फोस का concept समझ में आया हो आप जाके और भी questions try कर सकते कुछ अच्छे questions हम next class में लेंगे और इसके साथ ही साथ हम next topic is start cutting thank you so much I hope you like the class